हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करेंगे nifty 50 का। यहाँ पे आपको 15 मिनट का टाइम फ्रेम दिखाई दे रहा है। जैसे कि अगर आप 19 की बात करेंगे, 19 को एक फ्लैट ओपनिंग हुई लगभग, फिर मार्केट ने आपको गिरावट दिखाई। देखो यही एक तरह का ट्रैप होता है कि हमें जो ओवरऑल मार्केट दिखाई दे रहा है या मार्केट में जो सेंटिमेंट दिखाई दे रहे हैं वो नेगेटिव दिखाई दे रहे हैं। तो ये जो पहली कैंडल बनी है इसने बहुत सारे लोगों को ट्रैप करने की कोशिश की होगी, और इसलिए मैं आपको कहता हूं कि प्रॉपर मार्केट की डायरेक्शन देखो, सपोर्ट रेजिस्टेंस देखो नजदीकी, क्योंकि यहाँ पे मार्केट आपको सपोर्ट लेता हुआ नजर आया। अगर आप देखेंगे 17,450 का जो जोन बना है, हालांकि मार्केट इससे नीचे गया है, लेकिन अगर आप इसी जोन के आसपास देखेंगे, इसी जोन में आपको एक सपोर्ट देखने को मिला और फिर मार्केट में जो पॉजिटिव मोमेंटम आया है तो वो कमाल का ही आया है। मतलब वन साइडेड देख रहे हैं, हालांकि बाद में जाके मार्केट एक साइडवेज जोन में चला गया, वो एक अलग थ्योरी है। लेकिन मेन जो ध्यान देने वाली बात है, मेन ये पहली ही कैंडल है जिसने एक नेगेटिव मोमेंटम दिखा के ट्रैप करने की कोशिश की। अब काफी लोग यहाँ पे कमेंट करेंगे सर इस तरह के ट्रैप से किस तरीके से बचा जाए, और ये मैं आपको हर वीडियो में समझाने की कोशिश करता हूँ। एक तो पेशेंस रखो, अपने आप पे कंट्रोल रखो, मार्केट के मोमेंटम को समझने की कोशिश करो और वॉल्यूम देखो, और किस लेवल पे आपको बायर्स हावी होते हुए दिखाई दे रहे हैं और किस लेवल पे आपको सेलर्स हावी होते हुए दिखाई दे रहे हैं, किस पॉइंट पे, ये समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है मार्केट के मोमेंटम को देखने के लिए। उसकी साइकोलॉजी को समझो, ट्रेडिंग साइकोलॉजी पे ध्यान दो, क्योंकि यहाँ पे जिन्होंने नेगेटिव कैंडल देख के यहाँ पे पोजीशन बनाई होगी, सेलिंग पोजीशन, देखो उन्हें कितने बड़े लॉस के साथ निकलना पड़ा होगा। या फिर अगर किसी ने स्टॉप लॉस लगाया होगा तो चलो उसका कम लॉस हुआ होगा, जिसने नहीं लगाया होगा तो डेफिनेटली उसके बड़े लॉसेस हुए होंगे, इसलिए स्टॉप लॉस भी हमें प्रॉपर लगाना है। दूसरी चीज, अगर मार्केट साइडवेज मोमेंटम में चला गया है तो मैंने आपको ये बताया कि पॉसिबिलिटी है, जो मैंने आपको चार पैटर्न्स बताए हुए हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलके बना हुआ पैटर्न और एक पैरेलल लाइन से मिलके बना हुआ पैटर्न। इन पैटर्न्स के फॉर्म होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है, बनने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है, जो कि हमें यहाँ पे दिखाई भी दे रहा है। यहाँ पे हमें ये वाला पैटर्न नजर आ रहा है, पैरेलल पैटर्न यहाँ पे नजर आ रहा है, इसका हम आगे डिस्कशन करने वाले हैं। तो फिलहाल यहाँ पे सिर्फ यही समझाना चाह रहा था कि इस तरह के ट्रैप को समझने की कोशिश किया करो मार्केट के मोमेंटम को। अब यहाँ पे भी देखो, इस ट्रेंड लाइन का हम ज्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि पता नहीं कितने महीने से हम इसका डिस्कस कर रहे हैं। बस कहना मैं ये चाह रहा था कि इसका ब्रेकडाउन बताया था मैंने, इसका ब्रेकडाउन मिल चुका है। फिर मैंने ये बताया था अगर मार्केट में पॉजिटिव मोमेंटम आया तो ये रेजिस्टेंस की तरह आपको काम करती हुई दिखाई देगी, जो कि आप देख सकते हैं इस वाली कैंडल ने रेजिस्टेंस की तरह काम किया है। तो बस यहाँ पे ये भी हमारे मार्केट के मोमेंटम को समझने में काफी मदद करेगी। कल अगर ब्रेकआउट मिला तो हम देखेंगे कि मार्केट में एक पॉजिटिव मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा, लेकिन अगर रेजिस्टेंस की तरह इसने काम किया तो यहाँ से हमें नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलेगा। यानी कि इस ट्रेंड लाइन की बात करेंगे तो वन डे के टाइम फ्रेम पे इस ट्रेंड लाइन की अगर मार्केट रिस्पेक्ट करता है तो मार्केट फिलहाल रेजिस्टेंस जोन में है। अब इस रेजिस्टेंस जोन का ब्रेकआउट मिलेगा या फिर यहाँ से रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके मार्केट गिरावट दिखाएगा, वो हमें कल पता चलेगा और उसी के अकॉर्डिंग आपको मार्केट में पोजीशन बनानी चाहिए। अब बात कर लेते हैं उस पैटर्न की जो हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। पैरेलल वाला पैटर्न मैंने आपको बताया था। यहाँ पे आप साफ साफ देखेंगे आपको रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, नीचे आप साफ साफ देखेंगे आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा है। जब तक मार्केट आपको इस जोन में रहने वाला है आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए। अगर मिलता है इसका ब्रेकआउट प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज। ध्यान ये भी रखना है यहाँ पे आपको 19 का डे हाई का ब्रेकआउट मिलेगा तो आपके लिए यहाँ पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी भी काम करती हुई दिखाई देगी। इस सिचुएशन में पॉसिबिलिटी है जो 16 का डे हाई है मार्केट इसे अप्रोच करने की कोशिश करेगा, ये यहाँ तक मार्केट आपको मोमेंटम दिखाने की कोशिश कर सकता है। वहीं बात करें अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकडाउन प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। इस पे आपको ध्यान ये रखना है जो 16 का डे लो है यहाँ तक आपका पहला टारगेट रहेगा। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो आज 19 का डे लो बना है ये आपके लिए सेकंड टारगेट रहने वाला है। यहाँ तक चीजें क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको प्राइस एक्शन की मदद से सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताता हूं कि कहां कहां पे सपोर्ट कहां कहां पे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं। पहला डिस्कशन करेंगे अगर आपको गैप अप ओपनिंग मार्केट में देखने को मिलती है या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,700 पे आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे ध्यान से समझो, यहाँ पे मैंने आपको एक पैटर्न बताया हुआ है, पैरेलल पैटर्न जो आपको बताया गया है। अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देगा तभी ये लेवल अचीव होगा, तो यानी कि यहाँ पे हमें डे हाई का भी ब्रेकआउट मिल जाएगा और 16 को भी हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिला था। सिर्फ इतना ही नहीं, आप 8 को देखोगे, 8 को हमें यहाँ पे अच्छा खासा सपोर्ट देखने को मिला था, लेकिन हम जानते हैं अगर कोई सपोर्ट जोन है उसका ब्रेकडाउन मिलता है तो वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता है। हालांकि 16 की शुरुआत में भी अगर आप फोकस करेंगे, पहले मार्केट ने सपोर्ट दिखाया था, फिर बाद में उसका ब्रेकडाउन दिया, फिर मार्केट वापस रिटेस्ट करने आया इस लेवल को और फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके आपको गिरावट दिखाई दी। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है, अगला जो रेजिस्टेंस हमें 17,800 पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे बात करेंगे 16 को भी मार्केट ने इसी जोन में रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था, जो गैप डाउन ओपनिंग हुई थी मार्केट ने इसी जोन में ओपनिंग दी और यहीं से मार्केट गिरना शुरू होगा। वहीं पे नाइन्थ को देखोगे, नाइन्थ को हमें यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिला, एट्थ को देखोगे, एट्थ को हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिला। यहाँ पे आप ये कह सकते हैं सीधे सीधे रेजिस्टेंस था, ब्रेकआउट मिला, सपोर्ट बन गया, फिर ब्रेकडाउन मिला, फिर रेजिस्टेंस बन गया। यहाँ पे देखेंगे रेजिस्टेंस, ब्रेकआउट मिला, सपोर्ट बन गया, फिर से ब्रेकडाउन मिला, तो आपके लिए फिर से रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट करता हुआ नजर आएगा। अब एक नजर यहाँ पे डाल लेते हैं सपोर्ट हमें कहाँ कहाँ पे दिखाई दे रहा है। बात करें दूसरी बात की, अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, इन दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 17,500 पे आपको यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल रहा है। आप 16 को देख सकते हैं, 16 को भी इसी जोन में सपोर्ट लिया गया है।
सिर्फ इतना ही नहीं, सेवंथ को देख सकते हैं, सेवंथ को भी इसी जोन में सपोर्ट लिया गया है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है, अगला जो हमें यहाँ पे सपोर्ट नजर आ रहा है ये 17,450 पे आपको अगला सपोर्ट दिखाई दे रहा है। आज के दिन भी मार्केट ने इसी जोन में सपोर्ट लिया है। या फिर आप यहाँ पे ये भी समझ सकते हैं, जो मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया था, ये यहाँ पे आपको एक जोन दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो मार्केट ने 16 के डे लो को अप्रोच करने की कोशिश करेगा, तो इस सिचुएशन ये इसी जोन में बैठ रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर 19 के डे लो को अप्रोच करने की कोशिश करेगा, ये भी इसी जोन में यहाँ पे बैठ रहा है। तो यहाँ पे हमने लॉजिक के साथ आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है कि प्राइस एक्शन की मदद से हमें कहाँ पे सपोर्ट नजर आ रहा है, कहाँ पे रेजिस्टेंस नजर आ रहा है। अब उस चीज का डिस्कशन कर लेते हैं जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जो कि हमारा नो ट्रेडिंग जोन, यानी कि हमें कहाँ पे ट्रेडिंग नहीं करनी है। यहाँ पे आप देखेंगे आपको दो रेड लाइन दिखाई देगी। नीचे वाला लाइन की बात करेंगे 17,579, ऊपर वाला लाइन की बात करेंगे 17,665, जो कि आप देखेंगे 19 का डे हाई भी है। जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देता है, आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए, आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना चाहिए। साथ ही साथ मैं ये बता दूं, जो नो ट्रेडिंग जोन है ये उसी जोन में है जहां पे हमारा पैटर्न बन रहा है। तो अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, प्राइस ऊपर सस्टेन करता है, तो आपको मिलेगी बाइंग अपॉर्चुनिटीज। इस केस में जो पहली चीज है, आपको पैटर्न का ब्रेकआउट मिल रहा है। दूसरी चीज, आपको एक रेजिस्टेंस जोन का ब्रेकआउट मिल रहा है। तीसरी चीज, आपको डे हाई का भी ब्रेकआउट मिल रहा है। तो इस इतनी चीजों को आपको यहाँ पे ध्यान रख के चलना है। वहीं बात करें, अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया, प्राइस नीचे सस्टेन किया, तो आपको मिलेगी सेलिंग अपॉर्चुनिटी। यहाँ पे साफ साफ आप देख सकते हैं जो पैटर्न बनाया गया है आपको इसका ब्रेकडाउन मिल रहा है। अगर वॉल्यूम अच्छा खासा रहा तो आपको यहाँ पे एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती हुई नजर आएगी। अब ऊपर की तरफ क्या लेवल रहने वाले हैं, नीचे की तरफ क्या लेवल रहने वाले हैं, इनका डिस्कशन एक बार पिवट पॉइंट से भी कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे अगर nifty 50 में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने के लिए मिला, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 17,739 पे दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है, जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,815 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है, जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तीसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 17,854 पे आपको तीसरा रेजिस्टेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वहीं बात करें nifty 50 में अगर आपको देखने को मिलता है नेगेटिव मोमेंटम, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है ये 17,543 पे नजर आ रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया, जो हमें दूसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है ये 17,493 पे दिखाई दे रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिला, जो हमें तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है ये 17,416 पे आपको तीसरा सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब एक नजर हम ऑप्शन चेन पे भी डाल लेते हैं।
यहाँ पे आप देखेंगे 22 september की हमने एक्सपायरी सिलेक्ट कर रखी है। कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 17,700 पे एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, जहाँ पे आप देखेंगे 39.3 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दे दे फिर आप देखेंगे 17,800, जहाँ पे आपको 53.9 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। वहीं पे बात करें सपोर्ट की तो 17,600, जहाँ पे आप देखेंगे 38.9 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया फिर आप देखेंगे 17,500, जहाँ पे आपको 58.5 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके मुझे बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, आपके लिए कितने हेल्पफुल हैं। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.